Welcome to Droanacharya IAS YouTube channel. This is our daily newspaper video. So आज है सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी, तो चलिए देखते हैं कि आज के हमारे The Hindu newspaper में वैसे कौन-कौन से न्यूज़ आर्टिकल्स हैं जो UPSC प्रिपरेशन पर्सपेक्टिव से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। देखिए, आज हम सबसे पहले बात करेंगे ईरान की। Now Iran has launched a missile strike on Pakistan. जी हाँ, ईरान ने पाकिस्तान के ऊपर मिसाइल स्ट्राइक की है और पाकिस्तान की एक ऐसी लोकेशन जहाँ पे एक पर्टिकुलर मिलिटेंट ग्रुप है उसे टारगेट करने के लिए ईरान ने पाकिस्तान के ऊपर मिसाइल स्ट्राइक की है। तो वो कौन सा एरिया है और वो ऐसा कौन सा मिलिटेंट ग्रुप है जिसके अगेंस्ट ईरान ने ये एक्शन लिया है, इसकी डिटेल्स हम यहाँ पे देखेंगे। और सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, ईरान ने इराक और सीरिया के ऊपर भी अटैक किया है। यस, इराक के अंदर, अ, एक ऐसी लोकेशन जहाँ पे इजराइल का स्पाई हेडक्वार्टर है, वहाँ पे टारगेट किया है ईरान ने। और सीरिया के अंदर आईएस को टारगेट करने के लिए इजराइल ने अटैक किया है। और साथ ही में ये भी कहा है that we have vowed to take more revenge, हम और रिवेंज लेंगे, ये कसम ईरान ने खाई है। तो पाकिस्तान, इराक और सीरिया, इन तीनों के ऊपर ईरान ने अटैक किया है। क्या रीजंस हैं, क्या लोकेशंस हैं, वो हम यहाँ पे देखेंगे। एंड then, uh, energy और रिसोर्सेज की डिस्ट्रीब्यूशन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है हमारे पास। देखिए, हमने रिसेंटली बात की थी लिथियम की। लिथियम को लेकर इंडिया और अर्जेंटीना के बीच में एक डील होती है जिसमें इंडिया की एक स्टेट ओन्ड कंपनी जिसका नाम है काबिल, वो अर्जेंटीना की एक you know mineral, uh, energy के साथ डील करती है, जिसके थ्रू अर्जेंटीना के अंदर पांच लिथियम ब्लॉक्स इंडिया की काबिल कंपनी you know acquire करेगी और वहाँ से लिथियम को एक्सप्लोर करेगी। ठीक है, तो ये जो फाइव ब्लॉक्स हैं वो इंडिया के काबिल ने एक्वायर कर लिए हैं। इसकी डिटेल्स हम आज के वीडियो में देखेंगे। And then we gonna talk about tenth schedule. Now reason is this, recently Maharashtra के लेजिस्लेटिव असेंबली में जो, you know हमें डायनामिक्स देखने के लिए मिल रहे हैं, वहाँ से टेंथ शेड्यूल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हम समझेंगे कि टेंथ शेड्यूल है क्या। और आज के न्यूज़पेपर में एक बहुत बड़ा एक्सप्लेनर आर्टिकल भी आया है जिसका टाइटल है अंडरस्टैंडिंग दी टेंथ शेड्यूल। तो इसके कुछ ब्रीफ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम देखेंगे। Then we gonna talk about FCRA, foreign contributions regulation act. हमने कुछ ही दिन पहले इसकी बात की थी। हम जानते हैं कि इंडिया के अंदर कोई इंडिविजुअल या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन अगर उन्हें फॉरेन डोनेशंस लेनी है तो उन्हें पहले अपने आप को एफसीआरए के थ्रू रजिस्टर करवाना होता है। और उसी को लेकर न्यूज़ ये आई है कि होम मिनिस्ट्री ने सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च की जो एफसीआरए रजिस्ट्रेशन है इसे कैंसिल कर दिया है। ठीक है, इसकी डिटेल्स हम यहाँ पे देखेंगे। और हमारा लास्ट आर्टिकल हेल्थ पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस का जो इशू है इसकी बात करेंगे, because recently NCDC सर्वे हुआ है जिसने ये रिवील किया है कि इंडिया में more than 38% patients they are using more than one antibiotic. एक एंटीबायोटिक से ज़्यादा एंटीबायोटिक्स यूज़ हो रही हैं, एक से ज़्यादा एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल इंडिया में 38% से ज़्यादा पेशेंट्स में हो रहा है। It is very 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 important to know कि इसके क्या रिपरकशंस हो सकते हैं in terms of antibiotic resistance. तो ये कुछ टॉपिक हैं जो हम आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान की, जहाँ पे ईरान ने एक लोकेशन पे, अ, मिसाइल स्ट्राइक जो है वो लॉन्च की है। सबसे पहले आप देखें दी लोकेशन, ये है पाकिस्तान और ये है ईरान। बड़ी बात ये देखिए कि पाकिस्तान और ईरान एक दूसरे के साथ लैंड बॉर्डर शेयर करते हैं। ये जो एरिया आप देख रहे हैं this is the border between Pakistan and Iran, ठीक है। और यहाँ पे जो प्रोविंस है पाकिस्तान की, that is your Sistan Baluchistan province, यहाँ पे आपका बलूचिस्तान प्रोविंस आ जाती है। अब इस एरिया के अंदर ईरान ने स्ट्राइक किया है। अब स्ट्राइक किसके लिए किया है? Iran has strike on Pakistan to target a particular militant group. Yes, इस एरिया के अंदर एक मिलिटेंट ग्रुप एक्टिव है जिसके, जिसे कहा जाता है Jaish al Adl. The name of the militant group is Jaish al Adl. इसके ऊपर ईरान ने अपना जो मिसाइल अटैक्स हैं वो यहाँ पे किए हैं। और सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, जैसे हमने पहले भी बात की, पाकिस्तान के अलावा इराक और सीरिया के ऊपर भी ईरान ने अटैक किया है, ठीक है। अब देखें यहाँ से लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है। इराक में एक जगह है जिसका नाम है एरबिल, ठीक है, E R B I L, this is in Iraq, Erbil. और सीरिया में है इडलिब, ठीक है, सीरिया में है इडलिब। अब इराक का जब आप ये नदर्न मोस्ट एरिया देखते हैं तो हम यहाँ पे देखते हैं कि ये कुर्द्स के अंडर है। यहाँ पे जो you know Turkey और इस एरिया के अंदर जो कुर्द्स यहाँ पे, जिनको कुर्दिस्तान भी बोल देते हैं, तो ये उसके इन्फ्लुएंस में ये एरिया आता है। और यहाँ पे एक जगह है जिसका नाम है एरबिल। तो एरबिल के ऊपर इसराइल के स्पाई हेडक्वार्टर्स के लिए जो ईरान है उन्होंने यहाँ पे अटैक किया है। और इसी के साथ साथ सीरिया में, सीरिया की कैपिटल के बिल्कुल पास आता है एडलिब, और एडलिब में आईएस के ऊपर अटैक किया है, अ, ईरान ने, ठीक है। ना इसकी वजह क्या है? ईरान रिवेंज लेना चाहता है। रिवेंज किस चीज़ के लिए? हमने पहले भी इस चीज़ की बात की थी कि ईरान के जो गार्ड्स हैं, Iran revolutionary guards, IRC, आईआरजी जिसे कहते हैं, ईरान रेवोल्यूशनरी गार्ड्स, इनके तीन मेंबर की किलिंग हुई थी कहाँ पे? सीरिया में। ठीक है, लास्ट मंथ सीरिया में I R G Iran revolutionary guards के तीन मेंबर्स की यहाँ पे किलिंग होती है सीरिया में। एंड इसमें एक सीनियर गार्ड कमांडर भी थे जो कि ईरान के लिए मिलिट्री एडवाइज़र भी रह चुके थे, उनकी यहाँ पे किलिंग होती है, जिसके बाद ईरान ये कसम खा लेता है कि वो रिवेंज लेकर रहेंगे। ठीक है, तो जिसके चलते सीरिया के इडलिब में यहाँ पे अटैक होता है और इराक का जो आपके इजराइल का जो स्पाई हेडक्वार्टर्स हैं उसके पास अटैक किया गया है। तो ध्यान सी बात है, सिंपल सी बात है, लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन आपको मिल सकता है, तो बहुत क्लियरली याद रखेंगे that Erbil is in Iraq and Idlib is in Syria. ठीक है जी, moving ahead, energy and resources perspective से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बात कर रहे हैं लिथियम डील की जो इंडिया और अर्जेंटीना के बीच में हुई है। ठीक है, अब यहाँ पे हम पहले भी बहुत डिटेल में देख चुके हैं कि हमारी इंडिया की एक स्टेट ओन्ड कंपनी है जिसका नाम है काबिल, और हम काबिल का जब फुल फॉर्म देखते हैं सो फुल फॉर्म is Khanij Bidesh India limited. ठीक है, ये हमारे मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के थ्रू एक स्टेट ओन्ड कंपनी है खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड, और इनका एग्रीमेंट हुआ है अर्जेंटीना की एक कंपनी के साथ जिसका नाम है कैमियन। ठीक है, कैमियन। अब आप देखें कि जब हम इसका फुल फॉर्म देखते हैं तो हमें सिर्फ एक चीज़ समझ में आती है, that is Catamarca. Full form क्या है इसका कैमियन का? Catamarca Minera y Energetica Solidad del Estado. ये क्या हो गया? देखिए अर्जेंटीना के अंदर स्पेनिश बोली जाती है तो ये स्पेनिश के अंदर कंपनी का नाम है, लेकिन हमारे लिए जो टर्म इंपॉर्टेंट है that is कैटामार्का, क्योंकि अर्जेंटीना के कैटामार्का रीजन में इंडिया के काबिल को पाँच लिथियम ब्लॉक्स मिले हैं जो हम एक्सप्लोर करने वाले हैं। देखिए lithium is very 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 important. आज के टाइम पे लिथियम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिनरल है। ये एक एल्कली मिनरल है, इसको वाइट गोल्ड भी बोल देते हैं, इतना इंपॉर्टेंट है lithium. It is very soft, इसका एक सिल्वरी वाइट मेटल जैसी अपीयरेंस इसकी आती है और ये हमारे पीरियोडिक टेबल में लाइटेस्ट मेटल है। ठीक है जी, आ, बहुत हाईली रिएक्टिव होता है, लाइटेस्ट है, लो डेंसिटी है इसकी, और ये इसकी इलेक्ट्रोकेमिकल प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा हैं और बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिसके चलते अर्जेंट जो हमारा लिथियम है वो इतना इंपॉर्टेंट है। देखिए हमने बात की कैटामार्का की, सबसे पहले आप इसकी लोकेशन देख लीजिए, कुछ लोकेशन बेस्ड क्वेश्चंस हो सकते हैं। ये देखिए, ये है आपका अर्जेंटीना, और अर्जेंटीना के नदर्न मोस्ट एरिया में आपको एक प्रोविंस मिलेगा जिसका नाम है कैटामार्का। और इस कैटामार्का प्रोविंस में इंडिया को पाँच लिथियम ब्लॉक्स दिए गए हैं। ठीक है, दिस इज़ दैट रीजन. यहाँ पे एक वैली, एक बेसिन भी है, उसका नाम भी नोट कर लीजिएगा, कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, तो जस्ट नोट कर लीजिए ताकि अगर आपकी आंख के आगे से निकले और आपको याद रहे कि इस कैटामार्का प्रोविंस में एक बेसिन है जिसका नाम है विलाविल क्विले बेसिन, विलाविल क्विले बेसिन। ठीक है, यहाँ पे नेचुरली आपके पास लिथियम जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है। वैसे भी टॉप प्रोड्यूसर जब हम लिथियम के देखते हैं तो उसके अंदर ऑस्ट्रिया, चिली, चाइना और अर्जेंटीना आते हैं। हालांकि 2022 में Austria was the leader leading producer of the lithium, but it was followed by China and Chile. ठीक है, और यहीं पे आपको लिथियम ट्रायंगल भी मिल जाता है। हमने बहुत डिटेल में इसकी बात की है कि यहाँ पे आपका लिथियम ट्रायंगल है अर्जेंटीना, चिली और बोलीविया के बीच में। हम इसको ए बी सी कह सकते हैं, Argentina, Bolivia and Chile. Lithium important है। लिथियम को बैटरीज के लिए यूज़ किया जा सकता है। रिचार्जेबल बैटरीज बनाने के लिए लिथियम एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। ग्लास और सेरेमिक्स को स्ट्रेंथन अप करने के लिए और ड्यूरेबल बनाने के लिए लिथियम इंपॉर्टेंट है। लिथियम को मेडिसिन के लिए यूज़ किया जाता है। बायपोलर डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट में as a mood stabiliser use किया जाता है लिथियम को। और लिथियम एक लुब्रिकेंट के जैसे भी एक्ट करता है जो कि हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर कंडीशंस में वर्क कर सकता है। सो लिथियम इज़ इम्पॉर्टेंट और हम इसे अर्जेंटीना के कैटामार्का प्रोविंस में एक्सप्लोर करने वाले हैं, तो ये हमने यहाँ पे देख लिया। आगे अगर हम बढ़ें तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन पर्सपेक्टिव से टेंथ शेड्यूल इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो महाराष्ट्र असेंबली में recently speaker has refused to disqualify the MLAs जिन्होंने डिफेक्शन किया है। ठीक है, जहां से ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये समझना कि टेंथ शेड्यूल आखिर है क्या। ठीक है, टेंथ शेड्यूल को हम एंटी डिफेक्शन लॉ भी कह सकते हैं, एंटी डिफेक्शन लॉ। अब ये लॉ करता क्या है? ये कोई भी इंडिविजुअल एमपी या फिर एमएलए अगर वो अपनी पार्टी छोड़, एक पार्टी को छोड़ किसी और पार्टी को ज्वाइन करते हैं तो उनको पनिश करने के लिए एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया है। अब देखिए, सपोज करें आपने एक एमएलए के लिए या फिर एमपी के लिए वोट किया और आपने वोट करते हुए देखा कि ये कैंडिडेट किस पार्टी को बिलोंग करता है, लेकिन अगर वो पर्सन लेजिस्लेटिव असेंबली में जाके या फिर पार्लियामेंट में जाकर अपनी पार्टी छोड़ दे तो ये तो एक किस्म से you know violation हुई। जब इलेक्शंस हुए तब लोगों ने पार्टी को देखकर वोट किया हो अगर, तो इसीलिए कोई भी अगर इंडिविजुअल एमपी या एमएलए अपनी पार्टी छोड़कर किसी और पार्टी को ज्वाइन करता है तो इसे डिफेक्शन कहते हैं और इसके लिए इसे पनिश करने के लिए एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया। ठीक है, इसे टेंथ शेड्यूल के तौर पे 1985 में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ऐड किया गया और इसके लिए फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आता है 1985 में। अब इसका मेन बेसिक क्या है? मेन बेसिक ये है कि ये एक्ट ये चाहता है कि हमारी जो गवर्नमेंट्स हैं उनमें एक स्टेबिलिटी रहे, ऐसा ना हो कि आए दिन जो हमारे you know representatives हैं वो अपनी पार्टीज़ बदलते जा रहे हैं और गवर्नमेंट एक गिर गई, गवर्नमेंट दूसरी की गवर्नमेंट बन गई, कि टॉपलिंग अप यहाँ पे ना हो। तो इसके रो-, इसको रोकने के लिए ये लॉ लाया गया। ठीक है, इसमें कोई भी ऐसा मेंबर जो डिफेक्शन करता है तो इसके बेसिस पे उन्हें डिसक्वालीफाई किया जा सकता है। That is what your anti defection law is. ठीक है, अब यहाँ पे एक और चीज़ है, इस एंटी डिफेक्शन लॉ में अगर कोई इंडिविजुअल अपनी पार्टी चेंज करता है तो वो डिफेक्शन है, लेकिन अगर ग्रुप ऑफ एमपीज या फिर ग्रुप ऑफ एमएलएज किसी और पार्टी को ज्वाइन करते हैं तो उसे डिफेक्शन के ग्राउंड्स पे डिस्क्वालीफाई नहीं माना जाता। इसीलिए ये भी कह देते हैं कि एंटी डिफेक्शन में ग्रुप ऑफ एमपीज और MLAs they can do defection, वो डिस्क्वालीफाई नहीं कहलाती। अब इसे लेकर जो हमारा ओरिजिनल एक्ट आया था 1985 में, उसने कहा कि अगर एक पॉलिटिकल पार्टी के वन थर्ड मेंबर अगर अपनी पार्टी को चेंज करते हैं तो इसे हम डिफेक्शन नहीं कहेंगे, इसे हम मर्जर कहेंगे। लेकिन फिर क्या हुआ, फिर आता है ninety first constitutional amendment act of 2003, जिसमें ये बढ़ा दिया गया और कहा गया कि अगर एक पॉलिटिकल पार्टी के टू थर्ड मेंबर अपनी पार्टी छोड़ किसी और पार्टी में जाते हैं तो उसे हम मर्जर मानेंगे और ऐसे केस पे उनके ऊपर डिफेक्शन अप्लाई नहीं होगी। ठीक है, और वही यहाँ पे हुआ भी है। तो two third of your representative, चाहे एमपी हो चाहे एमएलए हो, अगर वो दूसरी पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं तो ऐसे केस में उनके ऊपर डिफेक्शन जो है वो अप्लाई नहीं होगी। अब डिफेक्शन के ग्राउंड्स पे डिस्क्वालिफिकेशन करनी है या नहीं, ये डिसीजन कौन लेता है? उस पर्टिकुलर हाउस के जो चेयरमैन हैं या फिर जो स्पीकर हैं वो इसका डिसीजन लेंगे। और याद रखिएगा, the decision is subjected to judicial review, इस डिसीजन के ऊपर जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। ठीक है जी, तो यहाँ पे कौन-कौन से ग्राउंड्स हैं, कब डिफेक्शन लगेगी? डिफेक्शन तब लगती है अगर वॉलंटरीली एक मेंबर ने बोल दिया कि भाई मैं अपनी पॉलिटिकल पार्टी छोड़ रहा हूँ और मैं ये दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर रहा हूँ, डिक्लेयर कर दिया तो तब होगा। ठीक है, या फिर उन्होंने ये बोल दिया कि, अम, अ, अपनी मेंबरशिप छोड़ दी तो भी, और अगर कोई और पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ली तो भी।
समझ रहे हो ये बात? ये नहीं कि सपोज करो मैं एक्स वाई जेड मैंने एक पार्टी से इलेक्शन लड़ा और मैं पहुंच गई पार्लियामेंट में, और पार्लियामेंट में जाकर मैंने बोला कि नहीं भाई मैं अब ये एक्स वाई जेड पार्टी को बिलोंग नहीं करती, तो भी ये एक डिफेक्शन का ग्राउंड है। और अगर मैंने ये बोल दिया कि मैं एक्स वाई जेड को बिलोंग नहीं करती, अब मैं ए बी सी पार्टी का मेंबर बन गई हूँ, तो भी डिफेक्शन लगता है। ठीक है, अगर सपोज करो पार्टी के अंदर विप जारी होती है, इंस्ट्रक्शंस होती हैं कि इसके ऊपर वोट करना है या नहीं करना, फेवर में करना है कि नहीं करना, अगर किसी इलेक्टेड मेंबर ने वो विप को भी अगर नहीं माना तो उसके ऊपर भी डिफेक्शन लग सकता है। और लास्टली अगर कोई इंडिपेंडेंट मेंबर था या फिर नॉमिनेटेड मेंबर था, उनको मौका दिया जाता है कि आप नॉमिनेट होकर आए हैं, नॉमिनेट होकर आए हो तो इसीलिए छः महीने के बीच बीच में आप कोई पार्टी ज्वाइन कर लीजिए। अगर उन्होंने छः महीने के बीच में कोई पार्टी ज्वाइन नहीं की और उसके बाद अगर वो कोई और पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं तो उनके ऊपर भी डिफेक्शन अप्लाई होती है। ठीक है, तो ये कुछ बेसिक ग्राउंड्स हैं जहाँ पे डिफेक्शन अप्लाई होती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे एंटीबायोटिक्स की। तो एनसीडीसी का जो सर्वे आया है हमारे पास, एनसीडीसी क्या है? National centre for disease control. इन्होंने ट्वेंटी हॉस्पिटल्स का सर्वे किया और ये पाया कि इन बीस में से तेरह हॉस्पिटल्स ऐसे हैं जहाँ पे मोर देन सेवेंटी परसेंट ऐसे हैं जिनको एटलीस्ट एंटीबायोटिक की एक डोज मिल ही रही है। तो एंटीबायोटिक्स ट्रीटमेंट प्लान का एक बहुत बड़ा हिस्सा बन चुके हैं, जिसके चलते इंडिया एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा हाई है। और डब्ल्यू एच ओ का ये मानना है कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के चलते 2019 में 1.27 मिलियन ग्लोबल डेथ्स हुई थी और अगर अभी तक देखें तो 4.95 million deaths throughout the world antibiotic resistance की वजह से हुई है। इसे लेकर डब्ल्यू एच ओ अपना अवेयर प्रोग्राम लेकर आता है। अवेयर अवेयर एक टूल है जिसमें डब्ल्यू एच ओ ने ताकि रेजिस्टेंस डेवलप ना हो, एंटीबायोटिक्स के यूज़ को एफिशिएंट बनाने के लिए, इफेक्टिव बनाने के लिए इन्हें क्लासीफाई किया है। कुछ ऐसे एंटीबायोटिक्स हैं जो कि एक्सेस की कैटेगरी में आते हैं, जिनको आप एक्सेस कर सकते हैं। ये एंटीबायोटिक्स जो भी कॉमन और जो सीरियस इन्फेक्शंस हैं उनके यूज़ के लिए आप ले सकते हैं। कुछ वॉच कैटेगरी में आती हैं। वॉच कैटेगरी में वो एंटीबायोटिक्स हैं which are available at all times in our health care system, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ये यूज़ हो ही रही हैं। और कुछ रिजर्व में डाली गई हैं। ये ऐसी एंटीबायोटिक्स हैं जो कि you know preserve की गई हैं and they can be used only as a last resort, कि अगर कोई और एंटीबायोटिक नहीं बची तभी आप इस एंटीबायोटिक को यूज़ करेंगे। उन्हें रिजर्व की कैटेगरी में रखा गया है। एक्सेस ईजिली आप यूज़ कीजिए, कॉमन है।
वॉच ये यूज़ हो रही है लेकिन आप इसके ऊपर वॉच बना के रखो। और थर्ड is reserve कि जब कुछ भी काम नहीं कर रहा तो ये एंटीबायोटिक्स को यूज़ किया जाए। तो इस तरह से डब्ल्यू एच ओ ने क्लासीफाई किया है एंटीबायोटिक्स को। आज हमारे पेपर में आपको ये चार्ट्स मिलेंगे। सबसे पहले तो ये शो किया गया है कि ऐसे कौन-कौन से पेशेंट्स हैं जिनको एंटीबायोटिक्स दी जा रही है। 33% पेशेंट्स ऐसे हैं जो कम से कम एक एंटीबायोटिक खा रहे हैं, 25% से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो दो खा रहे हैं, 13% से ज़्यादा ऐसे हैं जो तीन एंटीबायोटिक्स खा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं there is a huge number of people who are taking more than, मतलब कुछ 38% लोग ऐसे हैं जो कि more than one antibiotic consume कर रहे हैं। फिर नेक्स्ट हमारे पास चार्ट आता है, वो ये शो करता है कि एंटीबायोटिक्स की जो प्रिस्क्रिप्शन है वो किस चीज़ के लिए दी जा रही है। तो यहाँ पे आप हैरान हो जाओगे, इंडिया में प्रिवेंटिव मेजर के तौर पे 55% एंटीबायोटिक्स दी जा रही हैं और एक्चुअल ट्रीटमेंट के लिए 34% यूज़ की जा रही हैं। तो प्रिवेंशन ऑफ इन्फेक्शन के लिए ज़्यादा एंटीबायोटिक्स यूज़ हो रही हैं as compare to treating the main disease. ठीक है, और जब हम डब्ल्यू एच ओ की क्लासिफिकेशन देखते हैं, क्या है अवेयर, अवेयर में क्या आ गया, एक्सेस, वॉच एंड रिजर्व। आप देखो जो वॉच कैटेगरी में है उनका यूज़ काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, मतलब जो कॉमनली यूज़ हो रही है। हालांकि, आ, जो, आ, लिस्ट डब्ल्यू एच ओ ने दी है कि आप इनको यूज़ कीजिए, कॉमनली यूज़ कीजिए, मोस्ट कॉमन इन्फेक्शन इससे ट्रीट होती है, एक्सेस वाली कम यूज़ हो रही हैं, वॉच वाली ज़्यादा यूज़ हो रही हैं। ठीक है जी, इसके अलावा यहाँ पे दिखाया गया है कि किस किस तरह की जो, अ, क्लासिफिकेशन है एंटीबायोटिक्स की वो यूज़ हो रही है। ये हमारे लिए ज़्यादा डिटेल है, ये हम नहीं देखेंगे। हमारे लिए ये तीन चार्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। देखिए डब्ल्यू एच ओ का ये जो अवेयर प्रोग्राम है ना, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Access, watch and reserve, watch category वाली एंटीबायोटिक्स ज़्यादा यूज़ हो रही हैं। ठीक है, एंड आगे बढ़ते हैं। हमारा लास्ट न्यूज़ आर्टिकल, अ, एनजीओ से रिलेटेड है। तो हमने पढ़ा था कि किस तरह फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट हमारे पास आता है जो कि एनजीओज़ की फॉरेन डोनेशंस, अ, को रेगुलेट करता है, एंड जिसके चलते हमारे पास एक सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च है, सीपीआर, ये एक थिंक टैंक है, ठीक है, न्यू दिल्ली बेस्ड। अब ये फॉरेन डोनेशंस रिसीव नहीं कर सकता। Ministry of home, uh, home affairs ने, होम मिनिस्ट्री ने एफसीआरए की जो रजिस्ट्रेशन दी गई थी इसे, उसे कैंसिल कर दिया है। ठीक है जी, तो ये कुछ बातें हमें आज के न्यूज़पेपर से देखनी थी। So that is all for today's video. आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. I will see you all in my next one. Thank you.